पीरियर्ड का समय महिलाओं के लिए काफी मुश्किल भरा होता है इस दोरान उनके पेट में दर्द, एठन, पेट दर्ड, फीवर, कमजोरी जैसी तमाम परिशानिया होती है कुछ महिलाओं में उल्टी और चकर आने जैसे समस्या भी देखने को मिलती है कुछ लड़किया या महिलाओं को पीरियर्ड में असहनिये एक्स्ट्रीम पेट भी होता है जिसे उन्हें डॉक्टर के पास जाना पड़ता है वहें कुछ महिलाओं आराम पानी के लिए घरेली उपाए जैसे होट बाटर बॉटल और हर्बल्टी का सहरा लीती है लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि क्या पीरियर्ड के दर्द से आराम पानी के लिए महिलाएं पेन किलर खा सकती है दरसल पीरियर्ड में दर्द क्यों होता है पीरियर्ड आने पर प्रोस्टांग्लैंस नाम के हामोन्स की वजह से गर्भाष्य की एंड्रोमेटियम छिली निकल जाती है जिससे यूट्रस से कुड़ जाता है इस वजह से सूजन और दर्द जैसे समस्याएं होने लगते है जब प्रोस्टाग्लैडिन लेवल बहुत जादा बढ़ जाता है तो फाइब्रोइड बन सकता है जिससे पेरियर्ड's में होने वाली प्रॉब्लम्स बहुत जादा बढ़ सकते है अब सवाल ये है क्या पेरियर्ड्स में पेनकिलर नहीं खा सकते? आमतोर पर पीरियट्स आने से दो दिन पहले ही महिलाओं में बहुत ज़्यादा दर्द होनी लगता है इससे में उनके पेट में क्राम्स बुखार ज़्यादा महसूस होता है कई महिलाई इन समस्याओं से वशने के लिए पेन किलर खा लेती हैं हेल्थ एक्सपोर्स के मताबिक पीरियुड्स क्रैम से आराम पानी के लिए पेन किलर ले सकते हैं लेकिन हलकी फुल के दर्स आराम पानी के लिए नॉन स्ट्रालिट एंटी ऐम्प्लिमेंटरी डर्गpent का ही स्त weniger कर सकती हैं हालकि इसके लिए भी पहले डॉक्टर से अच्छी तरह पूछ लेना चाहिए लेकिन इसके अलाबा भी पीरिट्स के दर से राहत पानी के लिए बहुत उपाए हैं जितना हो सके पानी पिए, खुद को हाइड्रेट रखे, ब्लॉटिंग बढ़ाने वाले फल और सबजियां खाने से बचे विटमिन D का ज्यादा से ज्यादा सेवन करें, विटमिन E और ओमेगा 3 फेस्टी एसिड वाले फूट सी खाएं पेट की निशले हिस्से पर गर्म पानी की बोतल रखने से आराम मिलेगा, हलकी फुलकी एक्सेसाइज भी कर सकते हैं, इससे आपको आराम मिल सकता है लेकिन अगर आपको असेहनिया दर्द हो रहा है तो अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें